बिंदिया और क्रिश दोबारा से हो जाएंगे एक। भाई यहाँ पर हम देख रहे थे ना पहले तो किस तरीके से पायल इन लोगों की ज़िंदगी में आई थी, उसके बाद यहाँ पर बिरजू नाम का एक कांटा आ गया था बिंदिया और क्रिश की ज़िंदगी में, और वो भी अब हट जाता है और दोबारा से बिंदिया और क्रिश रहने लगते हैं बहुत अच्छी तरीके से। लेकिन भाई यहाँ पर बिंदिया सुनाती है खुशखबरी कि वो प्रेग्नेंट है, वो क्रिश के बच्चे की माँ बनने वाली है और सारे घर वाले बहुत खुश होते हैं। वहीं भाई सामने एक नया प्रोमो आ रहा है जिसमें हम देख रहे हैं कि बीस साल का लीप हो गया। अब भाई बीस साल के बाद शुरू होगी एक नई कहानी और ये कहानी होने वाली है स्वरा और ध्वनि के बीच, मतलब ये दोनों बहनें हैं और यहाँ पर ये दोनों दोस्त होंगी उतनी ही दुश्मन। जिस तरह की भी बिंदिया और पायल में दोस्ती थी ना और दुश्मनी भी थी जो पायल करती थी बिंदिया के साथ, यहाँ पर वही दोबारा सारा चीज़ें दोहराई जाएंगी। और हम प्रोमो में देख रहे हैं कि स्वरा जो है बहुत ही अच्छी डांसर है, लेकिन भाई एक ट्विस्ट है यहाँ पर कि वो बोल नहीं सकती है और वहीं पर जो ध्वनि है वो उतनी ही चालाक है। और प्रोमो में इसी तरीके से दिखाया जा रहा है कि जो स्वरा है वो डांस कर रही है स्टेज पर और यहाँ पर जो ध्वनि है उसकी आवाज़ बनी हुई है। अब भाई उसकी आवाज़ सिर्फ उसको दिखाने के लिए बनी हुई है, बाद में तो एक क्लिप दिखाते हैं जिसमें देखते हैं कि वो डायलॉग मारती है कि अब देखो मैं तेरी ज़िंदगी में किस तरीके से हंगामा करने वाली हूँ। और यहाँ पर वही सब होने वाला है कि सुहाग को लेकर फिर शुरू हो जाएगी लड़ाई। अब यहाँ पर भाई स्वरा बोल नहीं पाती है तो यहाँ स्वरा कैसे अपनी लड़ाई लड़ेगी ये तो हम आने वाले एपिसोड्स में ही देखेंगे। और ये आ, जो लीप है ये आने वाला है बीस तारीख से, मतलब अभी भी करीब दस दिन है आने के लिए। तो इन दस दिनों में ना एपिसोड में यही सब दिखाया जाएगा, क्रिश और बिंदिया की पूरी लव स्टोरी दिखाई जाएगी, दोनों का किस तरीके से यहाँ पर भाई बिंदिया के बच्चे होंगे। और हो सकता है जिस तरीके से दो बहनें दिखाई जा रही हैं तो ये दोनों ट्विंस हों। यहाँ पर पायल का तो कुछ अता पता नहीं है कि पायल कहाँ पर है, लेकिन यहाँ पर शायद ये दोनों बहनें जो होंगी वो ट्विंस होंगी। अब इन दोनों के बीच में क्या लव स्टोरी होगी ये तो भाई आने वाले एपिसोड में ही पता लगेगा, क्योंकि भाई जिस तरीके से दिखाया जा रहा है ना कि सुहाग के ऊपर दोबारा से लड़ाई होने वाली है, तो यहाँ पर कोई इन दोनों का हीरो भी होगा, लव ट्रायंगल भी होगा। वही कहानी होगी कि भाई जिससे स्वरा प्यार करती है उससे ध्वनि भी प्यार करती होगी, और यहाँ पर जो हीरो होगा वो किससे प्यार करेगा ये तो आप देखेंगे। लेकिन आप मुझे बताइए आपको ये लीप वाला जो न्यू प्रोमो है वो कैसा लग रहा है, और बीस साल के बाद दोबारा से नई जनरेशन आ रही है उसके लिए कितने एक्साइटेड है, और ध्वनि और स्वरा में से आपकी कौन सी फेवरेट है? हम देख ही रहे थे ना किस तरीके से यहाँ पर पायल क्या क्या षड्यंत्र रचती है बिंदिया और क्रिश के खिलाफ। पहले तो भाई वो बिंदिया को खुद ही जान से मारने की कोशिश करती है, बिरजू को लेकर आती है, उसकी माँ को लेकर आती है, इवन भाई बबली से शादी भी करा देती है यहाँ पर क्रिश की, और वो नहीं हो पाती है। तो ये सारी चीज़ें भाई उसकी फ्लॉप हो जाती है। तो अब देखते हैं कि अब क्या करती है, क्या जो बिंदिया के बच्चे हैं उनको खतरा होगा, क्योंकि यहाँ पर तो बिंदिया को ऐसा लग रहा है कि जो पायल है वो तो बहुत अच्छी है और मेरे बारे में कितना सोचती है, लेकिन उसे ये नहीं पता है कि जितनी जो सारी चीज़ें की है ना वो सब पायल नहीं की है।